जब सरकार आपता से जूज रही थी, हिमाचर प्रदेश आपता से ग्रस्त था, तो बहुत सारा जानमाल का जोए नुक्सान हुआ था, और उसमें बहुत सारे लोग जोए भेगर हो गये थे. आपने उस टाइम अपने क्षेत्र में या कहीं भी कोई सयोग किया हो, तो आप बताए. हमारी सरकार, कॉंग्रेस की सरकार, कॉंग्रेस की पार्टी, आपता से जूज रही थी, उस टाइम लोगों को घरों में विस्तापिक करना था, और जो उनको जानमाल का नुक्सान हुआ है, वो भी उनके लिए प्रवाइड करना था, सरकार ने दस ग्रंटी योजना दे, दस में से सरकार ने पांच सूरी किया, उसमें पंद्रा सो रपे वो महिलाएं, जो ग्रीव महिलाएं हैं और जिनके पास कोई साधन नहीं है, उनके लिए ये योजना में प्रापधान किय था, आपने हर गली, हर महले में दोल बजा के और भांगडा नाच के ये कहा कि सरकार पंद्रा सो रपे क्यों नहीं दे रही है, हमारी महिलाओं ने अकाउंट खुलाए है, हम सब ने अकाउंट खुलाए है, कब पंद्रा सो रपे आए, आप ताके जूजने के बाब जूद जब मिलने लगा तो आप उसमें विरोध में खड़े होगे आपकी पार्टी और आपने चुनाउक आयोग के पास जाके इसकी स्काइप की नहीं मिलने चाहिए बहुत सारी जगा में लौर्स्पिती में और अन्यव शत्रों में 15-1500 और जो ग्रीम महिलाओं के खाते में आ रहा है आप एक ग्रीनी हो और हर महिला जो ग्रीनी होती है उसे 15-1500 की वेल्यू बता होती है आप सोचो अगर हर मेने में सरकार उनको सहतारासी दे रही है तो एक साल में और अधारा हजार होती है उसमें अगर वो उसमें बैंक में रखेगी तो उनको उसमें ब्यास्वी मिलेगी और वो 18,000 रुपया जो है महिलाओं के अपने बच्चों के वालन कोशन के लिए उनकी एजुकेशन के लिए एक सरकार की तरफ से सहता होगी आपने पिछली दिनों कहा कि सांसद ने जो पहले वाले सांसद थे जो हमारे बरतमान में जिनको टिफ्ट मिला हैं आपने उनको कहा कि उनकी पीदानी क्या काम किया और जब कांगरेश के सांसद थे तो उनकी क्या काम किया मैं आपके ध्यान में लाना चाहती हूँ कि जो जब वो सुल्तान पूरी जी सांसद होते थे तो उन्हों ने बहुत सारी जनाजो अपने सांसदी एक शेत्र के लिए लाई उसके बाद धनीराम सांडिल जी संसद होते थे कॉम्प्रेस पा viruses अंछे हर पंचायद में पैसे प्रताम किये और अगर आप देखो याए किसी भी पंचायद में आप कार्यकाल का पूछे तो उस कार्यकाल में उन्होंने यनकर ढाव कारी परभाईद करी अब्लाएं को फो समॆ पाइस की अफै स्यूकी जातr में पैसा पैसा नीधी देते थे हैं उसमें यह काम हो रहे की नहीं हो रहा है तो वो खुद जाके उस काम को चैत्र करते हैं आपके भी दस साल सांसद रहे आप हमें एब बताए कि कौन से एक शेत्र में उनों अपनी नीदी को खर्च किया है और किस-किस काम में काम आई है वो कभी कहीं भी हमें नहीं देखे एक जनता का चुना हुआ प्रातिनी दी अपना लाइबिलिटी को समझ के अपने संसदीक शेत्र में जाए अपने विशान सबाक शेत्र में जाए आप की सरकार केंदर में थी आप मुझे बताए आपने महिलाओं के लिए क्या किया आप किस टाइम आपने उनको अपनी हिमाचल की जो आपता से ग्रस्ती आपने सीती उनको बताए हमारी महिला कॉंप्रेस ने बहुत सारी नीदी कठा करके आपता रहत पोस्त के लिए परदान की आप मुझे पताए कि जिस हिमाचल प्रदेश में आप आज मतदान के लिए बोट मांग रहे हो और आप जिस क्षेत्र में आप परचार परशार के लिए जा रहे हो वो संसभी एक शेत्र भी आपका भी है और वही जंता है जिसके पास आप भी जा रहे हो आप मुझे पताए कि आप आपदा में आपने इतने सा योग किया। मैं आपको ताहूं हिमाचर प्रदेश जब आपदा से ग्रस्त था उसना मुख्या मंत्री जी ने हरक शेत्र में जाके दौरे किये और हरक शेत्र में दौरे करने के बाब जूद उन्होंने स्थीति को देखा और जितने भी आपदा से प्रभावित लोग थे उनको जो है सहता प्रदान की उनको भी स्थापित किया है ऐसा मुख्या मंत्री हिमाचर प्रदेश में शायद पहली बार होंगे जो खुद अपनी आपदा प्रभावित खेत्र में पहुंशते हैं आप मुझे ये बताए कि आपकी जब के ढूसंते के सांसत ते चोने हुएopus आप ये कितना प्रदाफन जनता के हित्मेश आपदार प्रभावित के खिया जबकि उनकी सरकार्थी यह तो दूर की बात है कि वह इन्होंने अबादु थायों कि बलके जो वहां से नीदी भी आती थी उसमें बुनों लाने के लिए कोई सेहब नहीं किया आप एक महला है एक गिननी है आपको पंदरा सो रुपया रोकने का कोई अधकार नहीं है हम इसकी पूर जो आपकी जो निंदा करते हैं और हम यह कहते हैं कि आने वाले समय में अगर आपने इस तरह से भ्यानवाची की तो महला कंग्रेस जो आप एक अपसड़कों में होगी और आपके लिए जो है हम करवाई की मांग करेंगे उन्हेने जो मैना किया 1700 देने से उन्हेने कहा कि 1500 डारेट नहीं में देझे सनसाधन ऐसे ज्टाब आए कि ताकि 1500 से अधिक महिला कि आयो से यह आप ठी कह ने हो कि सनसाधन ऐसे जुटाने चाहिए संसादन महिलाएं खुद भी घर में काम करती हैं और कॉंग्रेस के कार्यकाल में मैं आप पुरता हूँ पैनकों की वेवस्ता इंद्रा गांदीजी ने की और उसके बाद सोहिम साथा सुमू नो ने बनाया है और उनके कार्यकाल से सोहिम साथा सुमू और महिला मंदल बने से भाजवा देती है आप यह सोचो 2000 का एक भी पैकेट जो है दुआई का नहीं आता जो आप खेतों में लगती है उसके बाब जुद भी आप देते हैं आप यह कहते हो कि पंद्रा सौर पया पंद्रा सौर दो हजार पया एक परिवार के लिए कितने बीगे जिमीर उनकी होग उसमें जो सप्रे करेंगे या दुआया उसके लिए बीच खरी देंगे 2000 रुपए में नहीं आते लेकिन जो पंद्रा सौर पया है एक इसी एक ग्रीन को मिल रहा है उसके जो साल में कठी होगे 14 रुपया उसमें बहुत उसके जो भी का भर में हर खर्चे में हर प्रोंबलम में से योग देंगे